जय माता दी, जय माँ कामाख्या, देवराधा ट्रस्ट, सत्यवाणी चैनल। श्राद्ध वास्तव में है क्या? बहुत से मनुष्यों को ये ही नहीं मालूम है कि श्राद्ध क्या है। सबको मालूम है कि हमारे पिताजी मर गए, दादाजी मर गए, उसके निमित्त जो दान धर्म किया जाता है उसे श्राद्ध कहते हैं। और कुछ लोगों को तो श्राद्ध शब्द का मतलब ही नहीं मालूम कि श्राद्ध होता क्या है, क्योंकि अंग्रेजी माध्यम से पढ़ लिख ले हैं। और जो बहुत ज्यादा एडवांस हो गई है स्त्रियां विशेष तौर से, वो अपने बच्चों को बताती ही नहीं है। यानी जो इंग्लिश मीडियम से पढ़ लिख गए हैं, घर में भी हिंदुस्तान में रहते हुए इंग्लिश में बातचीत कर रहे हैं, उन्हें भारतीय संस्कार, संस्कृति, परंपरा, रीति रिवाज से कोई मतलब नहीं, सिर्फ उनके लिए हाय पैसा है बस। तो ऐसे मनुष्यों के यहां पर, ऐसे घरों में बच्चे लोग जो हैं आत्महत्या कर लेते, गलत राह पे चल पड़ते हैं और बर्बाद हो जाते, वंश का नाश हो जाता है। एक समय के बाद या तो जवानी में उस लड़के या लड़की की मौत हो जाती है, या वो आत्महत्या कर लेते हैं, या चरित्रहीन हो जाते हैं और वंश का नाश हो जाता है। पितरों की इज्जत को तार तार कर देते हैं। तो उन्हें मालूम ही नहीं कि वास्तव में श्राद्ध क्या है और पितृ क्या है और प्रेत क्या है। यदि हो सके तो जो व्यक्ति नास्तिक हो, ज्यादा पढ़ लिख गया हो, उसको हमारी आवाज जरूर पहुंचा देना। अब हम आपको एक बहुत अच्छे उदाहरण के माध्यम से बहुत साधारण सिंपल भाषा में श्राद्ध की परिभाषा बताते हैं कि वास्तव में हमारे बड़े बुजुर्गों ने, ऋषि मुनियों ने ये श्राद्ध की परंपरा क्यों रखी। और ये केवल हिंदुस्तान में है बस, बाकी कहीं पर श्राद्ध नहीं होता है। हिंदुस्तान के अलावा किसी भी देश में, किसी भी कंट्रीज में ये श्राद्ध पक्ष नहीं मनाते हैं। हाँ, कुछ भारतीय लोग जो दूसरे विदेशों में चले गए हैं, जो कुछ थोड़े बहुत धार्मिक प्रवृत्ति के हैं, वो श्राद्ध कर्म करते हैं। परंतु जो पूर्ण रूप से विदेशी बन गए हैं, उनको कोई मतलब नहीं कि श्राद्ध कर्म से क्या होता है, क्या नहीं होता है। तो आज हम आपको एक ऐसे श्राद्ध के बारे में बता रहे हैं। एक छोटी सी एक परिवार की मैं घटना बता रहा हूं जिससे समझ में आ जाएगा कि पिता को यदि श्राद्ध का ज्ञान होता तो वो अपने बच्चों को किस प्रकार से समझाता है। तो चलते हैं, आप भी समझिए कि वास्तव में श्राद्ध क्या है। श्राद्ध है श्रद्धा जताने का समय। ये सोलह दिन हम श्रद्धा जताना चाहिए, विश्वास जताना चाहिए। तो एक चलते हैं। तो एक पंडित, एक घर के अंदर एक पिता ने अपने बेटे से बोला कि बेटा चलो जल्दी नहा धोकर तैयार हो जाओ, पंडित जी आने वाले होंगे, आज दादाजी का श्राद्ध है ना। तो एक पिता ने अपने पुत्र को कहा कि पूरा परिवार नहा धोकर तैयारी में लग गया और पंडित जी के द्वारा बताई गई सामग्री के साथ तर्पण की व्यवस्था करने में जुट गया। और जिनने बोला ऐसा, उनके पूरे परिवार के सदस्य मिलकर के किचन में पूड़ी, कचौरी, दही बड़े, सब्जी, जो भी पितरों को लगती है, खीर, ये सब तैयार करने में महिलाएँ लग गई। पंडित जी आए, पूरे विधि विधान से श्राद्ध तर्पण का पूरा करवाया और पूरा कराते समय उन्होंने कुछ पूड़ी गाय को, कुछ पूड़ियाँ कौवा को, कुछ पूड़ी कुत्तों को, कुछ पूड़ी चिड़ियों के लिए पंडित जी ने निकलवाई। यह सब चीज अपनी आँखों से उसका बेटा देख रहा था, जिसके यहाँ पर श्राद्ध हो रहा था। तो यह सब उसकी आँखों में कैद हो रहा था। वो सब बड़ी गौर से देख रहा था कि पंडित जी ने गाय को पूड़ी दिलवाई है, कुत्ते को दिलवाई है, चिड़ियों कुत्ते आगे तो कौवे आगे तो उनको दिलवाया है। बस जब सारी पूजा समाप्त हो गई तो पंडित जी को भोजन भी कराया, उनको दक्षिणा भी दी, कुछ फल फूल भी दिए और उनसे पैर छू करके आशीर्वाद लिया और पंडित जी को ससम्मान विदा किया। अब जिनने श्राद्ध कराया था वो अपने कमरे में आ गए। उनके बेटे ने अपने पिता से प्रश्न किया कि पिताजी यह श्राद्ध क्यों मनाते हैं? अब हम वास्तविक स्थिति पे आ रहे हैं। इतना सारा खाना पीना क्यों बनाया जाता है? पंडित जी को क्यों बुलाते हैं? इतना सारा खाना जानवरों को क्यों डलवाया, क्यों खिलवाया? पंडित जी को कपड़े क्यों दिए, पैसे क्यों दिए, उनके चरण स्पर्श क्यों किए? तो वो व्यक्ति पिता मुस्कुराया। उसने एक एक करके सब चीज बताना शुरू किया। अब आप सुनिएगा मेन रहस्य कि श्राद्ध क्यों किया जाता है। तो वो बोले, बेटा श्राद्ध अपने पूर्वजों को याद करने को सब होता है। देखो, जैसे कि चंद्रशेखर आजाद की जयंती मनती है, भगत सिंह की जयंती मनती है, गांधी जयंती मनती है, और भी जयंतियाँ मनाते हैं, उसी प्रकार हमारे पूर्वजों को धन्यवाद बोलने का दिन होता है पूर्वजों का दिन।
और देखो, हमारी संस्कृति में पूरी प्रकृति का भी ख्याल रखा जाता है। पंडित जी को बुलाना, इसी बहाने दान देने की प्रवृत्ति उत्पन्न होती है। यानी मनुष्य को जीवन भर दान देना चाहिए, अपनी कमाई का पांच प्रतिशत तो कम से कम, और अच्छे से सुख से रहना हो तो दस प्रतिशत दान देना चाहिए। इसी बहाने दान निकलता है। श्राद्ध पक्ष में दान देने को महत्व बताया गया है। और इनके परिवार का भरण पोषण भी हो जाता है, ब्राह्मण है तो। एक दूसरे की मदद करने से ही सृष्टि चलती है। श्राद्ध करने के पीछे का रहस्य यह है कि एक दूसरे की मदद करो, इससे ही सृष्टि चलती है। और यह लोग वेद मंत्रों के स्पेशलिस्ट भी होते हैं ब्राह्मण लोग, जिससे घर का वातावरण भी शुद्ध हो जाता है, पॉजिटिव एनर्जी आती है। तो घर में नेगेटिव एनर्जी नहीं रहे, इसके लिए ब्राह्मणों को हमेशा कभी-कभी महीने में एक दो बार बुला करके पूजन हवन करा करके वेद मंत्रों को सुनना चाहिए, गुंजन करवाना चाहिए, हवन करवाना चाहिए, जिससे घर में सुख समृद्धि शांति रहती। ऐसा पिता ने अपने बेटे को समझाया। तो बेटे के दिमाग में बात आई। अब देखो, हमारे सारे त्योहार प्रकृति का, पशु पक्षियों का बहुत ध्यान रखा जाता है। हमारे जितने भी त्योहार होते हैं, जैसे पिता ने अपने बेटे से कहा कि देखो, तुम्हारी मम्मी गाय की रोटी रोज बनाती है, जिससे घूमने वाली गाय को रोटी मिल जाती है। कौवे और पक्षियों को खिलाने की बात है तो देखो बेटा, कौवा पक्षी जो होता है वह पीपल और बरगद के बीज को खाता है, और ज्यादातर इन दिनों कौवा का अंडे का टाइप होता है, अंडे देने का समय होता है, जिससे इन्हें खाने की बहुत जरूरत होती, भूख ज्यादा लगती है। और पीपल बरगद के वृक्ष को उगाने में भी इनका ही बड़ा रोल होता है, क्योंकि ये हमें ऑक्सीजन देते भी हैं पीपल और बरगद, क्योंकि कोई भी पीपल और बरगद नहीं उगाता है। और यह पक्षी उनके बीज और फल को खा करके बीट करते हैं और यह पेड़ उगाते हैं। जगह जगह हमें इन्हें विलुप्त होने से बचाना है, क्योंकि कौवे आजकल दिखते नहीं, शहरों में नहीं दिखते हैं। और तुमने साइंस से पढ़ा होगा कि पीपल का जो वृक्ष होता है वह ऑक्सीजन बहुत देता है, चौबीसों घंटे ऑक्सीजन देता है। और बरगद के तो अनगिनत लाभ हैं। तो देखो बेटा, उसकी असली परिभाषा क्या होती है श्राद्ध की। वैसे तो अपनी इच्छा है, करो या नहीं करो, लेकिन मुझे न करने का कोई कारण नजर नहीं आया।
करने के बहुत कारण हैं, जो सब सुनकर बेटे को बहुत अच्छा लगा और छत पर जाकर के खुद रोजाना कौवे को एक रोटी रोज देने लगा। इससे उसका भाग्य बढ़ा। गाय को रोटी खिलाने लगा, इससे उसका भाग्य बढ़ा। पशु, पक्षी और मुख प्राणी के प्रति उसके मन में प्रेम और दया की भावना उत्पन्न हुई, क्योंकि जैसा पिता ने किया वैसा पुत्र को ने देखा। तो हमारे यहाँ पर यह संस्कार है, संस्कृति है, परंपरा है, रीति रिवाज भी है कि जितने भी आसपास के जानवर होते हैं, कि वो तो कमाते नहीं हैं, वो न खाना बनाते हैं, पर उन्हें भोजन की आवश्यकता होती है। तो उनको हर घर से कुछ न कुछ दान स्वरूप उनको भोजन अवश्य देना चाहिए। यदि कोई गाय बछड़ा देती है तो उस गाय के लिए विशेष खाना तैयार करना चाहिए बछड़ा देने के लिए। और बछड़ा दे देती, उसके बाद भी उसको जो गुड़ वगैरह खिलाया जाता है, भूसा खिलाया जाता है, हरा चारा खिलाया जाता है, चने की दाल खिलाई जाती है, ये सब खिलाना चाहिए। इससे भयंकर पुण्य की प्राप्ति होती है। यानी गर्भवती स्त्री और गर्भवती कोई भी जानवर हो, उसको भी खाना खिलाने से पुण्य की प्राप्ति होती है। और बच्चे देने के बाद तो उस स्त्री को, यानी उस कुतिया को कह लीजिए या गाय को कह लीजिए या कोई भी जानवर है, उसे विशेष भोजन की आवश्यकता होती, ज्यादा भूख लगती है, क्योंकि दूध उसको बच्चे को पिलाना पड़ता है। तो उसको यदि भरपेट यदि आप भोजन कराते हो तो आपके बहुत सारे पापों का नाश हो सकता है। तो श्राद्ध कर्म का मतलब ही यह है कि इस समय पे कौवे लोग अंडे देते हैं और अंडे देने के बाद में उनको भूख ज्यादा लगती है, तो जब भूख ज्यादा लगती है तो वो पीपल के फल को खाते हैं, जिससे पीपल के वृक्ष भी उगते हैं, ऑटोमेटिकली स्वतः उगाते हैं। ये पुण्य का काम करते हैं वो समाज के लिए। तो कि हमारी भी जिम्मेदारी श्राद्ध पक्ष में बनती है कि हम उनको खीर खिलाएं, उनको चावल खिलाएं, उनको रोटी खिलाएं, उनको पूड़ी खिलाएं। तो इससे पितृ की प्रसन्नता होती, ऐसा कहा जाता है। पितृ की प्रसन्नता इसलिए कि कौवा चूंकि वो पीपल के फल को खाता है और कहीं न कहीं पे बीट करके पीपल वृक्ष की उत्पत्ति करता है, तो इससे श्री हरि विष्णु भी प्रसन्न होते हैं, क्योंकि पीपल के अंदर ब्रह्मा, विष्णु, महेश और सभी देवी देवताओं का वास होता है। इसलिए कौवों को हमारे यहाँ पे श्राद्ध पक्ष में पितरों के निमित्त भोजन कराया जाता है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि श्राद्ध का मतलब श्रद्धा होती है। श्रद्धा से, दिल से, प्रेम से एक दूसरे की सेवा करना। तो अब इस के माध्यम से हम आपको ये बताना चाहते हैं कि हर पंद्रह दिन में अमावस्या पर, पूर्णिमा पर, किसी बच्चे के जन्मदिन पर या फिर आपकी शादी की सालगिरह पर आपको पंडित जी को बुला करके घर पे हवन पूजन अवश्य कराना चाहिए। उनको सीधा दान अवश्य देना चाहिए। सीधा है कच्चा खाना, जिसमें आटा हो, एक व्यक्ति खाना खा ले, इतना आटा, दाल, चावल, नमक, मिर्च, तेल, घी, हल्दी, सभी चीज़ उसके अंदर होना चाहिए। इससे आपके पितृ की प्रसन्नता होती है और आपके यहाँ पे वंश वृद्धि होती है, आपका व्यवसाय चलता रहता है, तंत्र विद्या से रुकावटें नहीं आती है और तंत्र विद्या यदि कोई करता है तो उसको रोकने का काम पितृ भी करते हैं। तो पितृ क्यों, पितृपक्ष क्यों मनाया जाता है, इसका अर्थ अब शायद आपके समझ में आ गया होगा कि सभी व्यक्ति, सभी आत्माएँ एक दूसरे के ऊपर डिपेंड है और वह उसकी एक दूसरे की आवश्यकता की पूर्ति करें, जिससे इस सृष्टि आसानी से चलती रहे। तो जय माता दी, जय माँ कामाख्या।